हेड़ अप लोग कैसे एक बार कमेंट कर देना आज की वीडियो में यह बताऊंगा आप लोगों को कि केड़ मास्टर अप्लिकेशन से आपपने वीडियो को कैसे एडिट कर सकते हैं ठीक है विल्कुल आसान वे में बताऊंगा और थोड़ी सी यह लंबी वीडियो हो और सारी चीजी clarify करता रहा हूँ ठीक है तो सबसे पहले आपको कईमस्टर application को open करना है उसके बाद आपको एक project बनाना है 1916 अनुपाद 9 पर्जेक्ट बनाना है उसके बाद आपको media select करना है media में जाके आपको यह देखना पड़ेगा कि जो भी आपने recording create करी है तो उसको मैं simply यहां पर पेस्ट कर दिता हूं, यहां पर मैं ले आता हूं, अपर मुझे आपको चेक करना पड़ेगा, यहां पर जो भी वोईस, IP को देखना है आपको, और यहां से इस्टार्टिंग हुई है, तो मैं यहां पर आपको, बिसिकली, यहां पर दिखा दिता हूं. तो यहां पर मुझे क्या करना पड़ेगा ट्रिम करने के बाद आपको ट्रेम टू लेफ्ट ओफ प्ले हैड इसके ऊपर जैसी में क्लिक करूंगा तो इस साइट की वीडियो कट जाएगी फालतु की यह फालतु की वीडियो कट गई और इधर की आगी ठीक है उसके बाद ओक अब मैं आपको बताता हूं ठीक है सबसे पहले आपको इस वीडियो के ऊपर क्लिक करना है उसके बद आप अगर आप इसकी वाइस बढ़ाना चाहते हैं तो यहां से आप थोड़ा वाइस बढ़ा लीजेगा मैंने बढ़ा दी ठीक है उसके बाद वाइस बढ़ाने बाद मैं आपको बताता हूं ठीक है अब मैं जाता हूं लायर में जैसे मैं गया हो इसके बाद यहां पर एक इमेज ओप्शन दिख रहा है तो इमेज के ऊपर मैं क्लिक करता हूं और यहां से मुझे कुछ इमेजिस उठानी जैसे की एक यूटूब नाम का में लोगो है विसिकल यहां पर थोड़ा सा लोडिंग में दिक्कत हो रही है काफी यदा फोटो भी है विडियोस होने के वज़े से यहां पर निश्टो कर रही है अभी बस आजा जेश्ट टू मिनिट यह देखे यह आगया यूटूब का यूटूब का लोगो आगया ठीक है यह पूरा हो गया, उसके बाद क्या करना है, इसके उपर खलिक करना है, जो भी मैं नहिए अभी photo लगाई, इन एनिमेशन में, आपको एक सेट करना है, जो आपको अच्छा लगे, इसकी लग़ाना चाहिए, इसे तरीके से लगाना चाहिए, और सुम्हमेशन दोगाना चाहि clockwise मैंने set कर दिया, उसके बाद में अपने चैनल का logo लगाता हूं, अब मैं logo आपको दिखाता हूं, basically मैंने image पर गया, लेर में जानक बद image मैंने select कर ली, उसके बाद में इतनी भी photos पड़ी हैं, और वहां से मैं photos को उठा लेता हूं, और यहां पर मैंने logo बना रखा है, ठीक ह तो थोड़ा संदिक नहीं रहा है, कहां पर गया यह logo लोगो, यह देखे, यह logo, अपको बस अपने logo जो भी है, define करना है, और png file में ही बनाना है, ठीक है, यह बात आप लोग ध्याना कियेगा, png file होनी चाहिए, तब ही जाके आपका best work करेगा, यह देखे, png file का मैंने logo प थोड़ा सा अपने हिसाब से सेट कर लिजएगा आप लोग, जितना छोटा चाहें, तो basically मैं आपको example के तोर पर बता रहा हूँ, यह फिर इस तरीके से पूरे में यहाँ पर खीच लेना है इसको, खीचने कबद आपको इन animation में जो भी आप लगाना चाहिए, लगा सकते है इस तरीके से ठीक है, और यहाँ पर आउट अनिमेशन में फैड लग देता हूँ, अब यहाँ पर दिखाते हैं, अब मैं एक चीज और बता हूँ आपको ठीक है, लेयर में जाने कबद आपको, अगर आप चाहते हो कोई text बात लिखनी है, कुछ आप बो रहें, यहाँ पर अब इन sentence को आप चाहते हो, तो landiscape में रखना चाहो, बड़े में रखना चाहो, बड़े में रख सकते हो, और नीचे भी ले आ सकते हो, ठीक है, इस तरीके से आया, और उसके बाद आपको अलफा बेट अगर आप चाहते हो, फॉंड चेंज करना तो यहाँ से फॉंड भी अब आपको एक option देख रहे हो, मिलेगा यह देखिए, आप इसमें color भी fill कर सकते हो, जैसे में blue color रख देता हो, ठीक है, blue color हो गया, उसके बाद यहाँ से में outline भी लगा सकता हो, ठीक है, outline देख रहे हैं, outline blade की लग गई, अब उसके बाद में इसमें background भी fill कर सकता हो, background color भी अब आपको देखने को मिल रहा होगा, यह देखिए, background इस तरीके से आएगा, और इसका in animation क्या होना चाहिए, यह देखिए, यहाँ पर देख लीजिए, अपना हिसाब से, letter by letter, एक letter के बाद एक letter है, इस तरीके से in animation होना चाहिए, ठीक है, out animation में आप लोग देख लीजिए fire drug देता हूँ, मैं simply, अब यह आपको मैं start करके दिखाता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा voice down कर दो, उसके बाद मैं आप लोग को start करके दिखाता हूँ, ठीक है, voice down कर दी मैंने, यह देखिए, इस तरीके से animation होगा, यह out हो गया, ठीक, आप समझ गए, अगर आप चाहते हो इसक पिन कर देना है, ठीक है, यह देखिए, पिन वाला option दिख रहा है, इसके उपर पिन कर देना है, यह lock हो चुका है, ठीक है, कहीं भी नहीं जाएगा यह, आप समझ सकते हो, कहीं भी नहीं जाएगा, और आप चाहते हो कि एक feature और बढ़ा दिया जैसे कि, यहाँ पर थोड़ वर्ड चलते रहते हैं, ठीक है, वैसा अगर आप बनाना चाहते हो, तो फिर layer पर जाना है, आपको image पर जाना है, यहाँ से आपको background चूस कर लेना है, ठीक है, जिस भी background में, simply में black रख लेता हूं background, background में black रखा, पूरे में इस तरीके से कर देना है, उसके बाद आपको क् नीचे लाना है, ठीक है, नीचे लानेक बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर यह देखे, एक option आपको देखने को मिल रहा होगा, simply alpha का, हाँ यह alpha लिखा है, यह पर आपको 50% या 70% रख दीजेगा, 70% best है, ठीक है, उसके बाद यह आपको पूरे में खीच के to my channel, ठीक है, इस तरीके से आप लोग लिख दीजे, फिर उसके बाद ok कर दीजे, ठीक है, आप चाहते हो कि यह sentence यहाँ पर set हो जाए, basically यह set हो गया, ठीक है, set होनेक बाद आपको क्या करना है, पूरे में इसको भी scroll कर देना है, मतलब कि लंबे में ले जाना है, ठीक है, ल जैसे ले के जाना है, left side को या right side को, तो मैं simply right side को ले के जाता हूँ, और इस तरीके से जाएगा, ठीक है, बिलकुल ऐसे medium में जाएगा, नीचे उपर कहीं भी ने जाना है, ठीक है, उसके बद आपको सबसे last में ले आना है, last में लानेक बाद, फिर आपको क्या करना है, आ जिरान से, ठीक है, बस यहाँ पर आपको रोग देना है, अब आपको start करके दिखाता हूँ, ठीक है, यह दिखी कैसे चल रहा है, इस तरीके से थोड़ा slow में है, ठीक है, welcome back to my channel, यह क्या होगे, extrolling text है, ठीक है, इस तरीके से आप लोग, अपने वीडियो को काफी अच्छा इडिट कर सकते हैं, उसके बाद मैं आप लोग को बता हूँ, कि अगर आप चाहते हैं कि इसको export कैसे करें, तो export करना भी मैं आप लोग को बता देता हूँ, जैसे अब इस पर click करोगे, click किया, आपने उसके बाद यह utility बन गया, तो यहाँ पर आप इसका name भी change कर सकते है, name click करोगे, तो यह सारी file आपको ok रखने हैं, तो 720 पर ही है अभी, और यहाँ पर bitrate आपको बिल्कुल high level पर कर देनी, ठीक है, क्योंकि bitrate ही आपकी video को rank कराने का सबसे बढ़िया रोल है, ठीक है, bitrate जितना अच्छा होगा, उतनी video आपकी ज्यादा suggestion में जाएगी, ठीक है, उसके बद आपको export कर दे रहा है, export करने के बद, simply export जैसे आप करेंगे, तो यह जो file है, automatic, automatic यह remove हो जाएगी, जो भी virus होगा, वो हट जाएगा, ठीक है, और यहाँ से आप इस video को export करके, अपने video को share कर सकते है, ठीक है, जैसे कि आप YouTube प्लेटफॉर्म पर भी लगा सकते है मतलब कि डाल सकते हैं, वीडियो को, और आप चाहते हैं, तो Facebook अगर आपका page बना है, तो यह video आप वहाँ पर भी डाल सकते हैं, ठीक है, कोई आपको restriction नहीं है, आप वहाँ पर भी इसको डाल के page monetize करवा सकते हैं, यूटूब पर भी काम कर सकते हैं, ठीक है, तो मैंने बत कैसे बनाए, या PNG फाइल कैसे create करें, तो इसके बारे में आप लोग बोल दीजेगा, comment section में, मैं जरूर कोसिस करूँगा, कि उस topic पर जल्द ही video आप लोग तक मिल लाए, ठीक है, तो I hope यह आप लोग को वीडियो पसंद आई हो, पसंद आए, तो like कर दीजेगा, और अप पर लिए आप अपना ख्यार लखना, okay friends take care, bye bye